नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल आटो के जिस प्राइम है जिसे आप जानते हैं हम रोज ले के आते हैं आपके लिए डेली डोस तो आज भी आपके लिए लाएं है गजब गजब की नीज आज है करेंगे आपको पसंद आईए तो चलिए पता लगाते हैं आज के डेली डोस के बारे में और आशा करता हूँ आपको खलका डेली डोस साथी साथ गेंपले अच्छा लगा होगा अगर आप देखना भूल गाएं तो नीचे जाए हमने लिंक प्रवाइड करके देखे और बताइए कैसे लगा अगर अच्छा लगता है त और कौन कौन सी कंट्री में यहां देखने मिलेगा तो अभी सिफ जर्मर्डी में है हो सकता है कि आने वाले टाइम में आपको और कंट्री में भी यह देखने मिल जाए तो एक अच्छी न्यूज आईए है और देखने ओर और केसा रहता है यह नया इस्टेबल एंडुड और इसके अंदर क्या यह इंप्रूवड है या फिर यहां अभी भी बग्स देखने को मिल रहे हैं तो आने वाले टाइम में मालूग बढ़ता जाएगा पर लुगा बताइए क्या सो सो क्या वेट कर रहे हैं इस्टेबल एंडुड नाइन पाई का वो भी अपने संसंग ग अपस बंध कर लेन आपको खोल लेगा यहां पर आपको प्रसेंट कर बात को आपको सौने तो यह याप गणाब सीलगता है यह को आप जैसी लिएत जो आती है Corning Gorilla Glass 5 के protection के साथ, यहाँ पर बात करें और क्या-क्या चीज़े देखनों मिलेगी, तो यहाँ आपको मिलता है Intel 8th Generation Core Whisky Leg Processor, जो आता है 16GB RAM के साथ, यहाँ पर आपको Intel का Ultra SD Graphics 620GB देखनों मिलता है, यहाँ पर आपको 2TB की SSD देखनों मिलताती है, और यहाँ पर क दो लेजारे कि मार्च से अवेलेबल हो जाएगा, और इसकी pricing बताई जा रही है, $1,600,00 के आसबास, तो कुछ इस प्रकार से आपको इसकी pricing देखनों मिलेगी, अब आप बताईए क्या सोस्ता है और क्या आप इससे purchase करना पसंद करेंगे, तो comment कीचे और बताईए, बात कर अगली डेलिट हो गए, तो यहां रही LG की तरफ से और यहां पर इन्होंने अन्विल कर दी है, नई flagship TVs, वो भी CES 2019 के कुछ दिन पहले ही, यहां पर बात करें अब इन TVs की, तो इनका model नमबर बता जा रहा है, W9, E9 और C9, और यह तीनों जो टीवी है, यह आईए OLED पैनल के साथ, और यहां पर इसका model नमबर बता जा रहा है, SM99, यही बात करें, इसके अगले model की, जो की गजब की है, यहां पर आपको मिल जाती है 88 इंच की डिस्पले, जो की आती है 8K OLED पैनल के साथ, और इसका model नमबर बता जा रहा है, Z9, यहां पर बात करें, और क्या के स्टेंड का भी सपोर्ट देखने हो मिलेगा तो बहुत सारी और बहुत तगडीड एजी की तरह से टीवी आने वाली है देखते क्या निकल के आती है इनकी प्राइसिंग और कब से यह अवेलेबल हो जाएगी मार्केट में तो अब पते ही क्या सोस्ते इन नए टीवी के बार इसके उपर आपको मिलेगी एक LED स्टीव तो यहां पर क्या होगा जब भी अगर आप इससे अनलोग करेंगे तो वह स्टीव जब जब आईगी या अगर आपके मैसेज आएगा तब वह आपको अलर्ट दिखा देगी यहां पर बोले दार है कि औरल यहां आपको मिलना वाल देखता है बात करें फ्रेंड की तो अभी कुछ मालूम नहीं है यहां बात कर लें बैटरी के तो बोला जा रहा है कि 5000 एमेज तक की बैटरी आपको देखनो मिल सकती है तो यहां पर वेट करते हैं देखते क्या होता है किस प्रकार से हमारे को Samsung Galaxy M20, M10, M30 देखनों मिलता है और क्या और वर वल इनकी pricing निकल के आती है तो बताईए क्या सोचते हैं इस नई लीक के बारे में क्या आपको लग रहा है कुछ इंटरेस्टिंग आ सकता है इस बार Samsung की तरह से तो कमेंट खीजे और बताईए बात करें अगली डिली ड़ा दुए तो यार यहां पर इन्हो डिस्प्ले के साथ और यहां पर आपको देखने मिल जाती है HD resolution यहां आपको Intel का Dual Core Cellarion processor देखने मिल जाता है इस्टोरेज और कनेक्टिवीटी के लिए सारे उके वही देखने मिलेंगे यहां पर बात करें कीबोड की तो यहां आपको मिलता है बड़ा ही अच्छा कीबोड और 2 mm का ट्रेवल देखने मिलेगा यहां पर आपको spill और temper resistant यह कीबोड देखने मिलता है फिर आता है flip C214 औ इससे आप upgrade करके पहुचा सकते हैं in 4100 पर यहां पर बात करें RAM की तो 4GB की RAM देखने मिलेगी और 32GB की internal storage देखने मिलेगी यहां पर बात करें क्या के और देखने मिलेगा तो वो की वही connectivity आपको option देखने मिल रहे हैं यहां पर बात करें इसके अगले और final product की तो यह है tablet और और यहां पर आपको मिल जाता है op1 processor जो की hexa core वाला है और यहां पर आपको okay वही ports देखने मिल जाते हैं same 35Wh की battery देखने मिल जाती है और यहां पर आपको rubber inserts देखने मिलते हैं और rugged proof यह आपको देखने मिलेगा यहां पर बात कर लें इसकी pricing और availability तो अभी यह कुछ unveil नही है बात करें अगली डेली डोजी तो यह आ रहे है डेल की दरों से और यहां पर इनका आया है एक लाजवा patent जिससा मालूम बढ़ा है कि यह लेकर आना वाले है dual display वाला laptop जी हां जैसा आप अपने screen में देख सकेंगे कुछ इस प्रकार से यह आया है और यहां पर आप देख देखना यह होगा किस प्रकार से यह work करते हैं क्या feature होते हैं और कब तक यह हमार को real life में देखनों मिलते हैं तो आप बताइए क्या सबस्ते इन patent के वारे में क्या आपको यह अच्छे लगी कि नहीं लगे कमेंट खीची और बताइए बात करें अगली डिलेट हो दोगी त साथ ही साथ आप जो folder mechanism देखेंगे इसके अंदर UI automatically पता लगा लेगी आप कौन सो mode में क्या चीज़ देख रहे हैं और उसी हिसाब से यह adjust कर लेगी तो यह एक लाजवाब patent सामने आया है वो भी LG की तरफ से अब देखते हैं यह वाला patent हमार को किस प्रकार से real life में देखनो क्या आते हैं तो आप यह क्या सोस्ते इस नए patent के बारे में और क्या आप चाहेंगे इस फोल्डेवल स्मार्टफोन को यूज़ करना तो कमेंट खिची और बताइए बात करें अगली डिलीड होगी तो यह यह संसंग के दो नए लीक से और यह लीक कहती है कि Galaxy S10 जो है वो आ सकता है पांच अलग-अलग models में जी हां पहले बोले दा रहा है था तीन अब बोले दा रहा है कि पांच model में देखने को मिल सकता है साथ यह साथ यहां पर एक और लीक आई है और यह कहती है कि जो Samsung Galaxy S10 Lite है उसके अंदर आपको देखने मिल सकती है 3100 mH की battery जी हां जैसा आ देखते क्या होता है क्योंकि अगर आप battery के बात करें S10 Lite में तो यह बहुत ही कमजोर है और एक flagship smartphone के लिए तो बड़ी negative सी चीज होगी तो वेट करते आने वाले टाइम में मालूम बड़ी जाए तो बताई यह क्या सोस्तों क्या लगता है कि वह दो और model कौन से आने वाले ह S10 के अंदर हमारे को देखने हो मिलेंगे तो comment शीची और बताईए बात करें अगली डिलिट हो दो यह यह गूगल के नए पेटेंट से और यह पेटेंट हो चुका है अब लीक और यहां पर मालूम बड़ा है कि यह तयार कर रहा है फोल्ड डेवल पिक्सल स्मार्ट फोन को जी हां जैसे आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से यह पेटेंट सामने आया है और यह बैजली आप मल्टी टास्किंग कर सकेंगे और मज़ा उठा सकेंगे अब यहां पर देखना होगा कि किस प्रकार से हां फीचर होते हैं किते केमरा देखनों मिलते हैं किस प्रकार से हिंज देखनों मिलती है और किता यह लाजवाव होता है अधर कंपनी से तो वेट करते आने वाले ठाइम में मालूब बढ़ी दाएगा पर रहें तो यहां पे इन्होंने अन्विल कर दी है एक गजब की नई ग देखी रहें कुछ इस प्रकार से और लुक मिलेगा यहां पर आप फ्रेंट देखेंगे तो यहां आपको LED लेंप देखनों मिल रहे हैं गजब का आपको ब्लेक कलर देखनों मिल रहा है और किड्नी क्रील बहुत ही लाजवार लग रहा है नीचे की तरफ देखेंगे तो क्रोई लेंदगना है स्पिषिका बहुत है यहां बात करें इनटीरय के लुक है यहां बहुत क्या चुकि एक कुल लाजवाब गाड़ी अब यहां पर यह देखना होगा कब तक यह अवेलेबल होती है क्या इसके प्रैसिंग कर आती है क्योंकि अभी कुछ कंफर्म नहीं है तो वेट करते आने वाले टाइम में मालूप बढ़ी जाएगा बने दुआ बताइए क्या सोस् आना भार वट माते की, चेह!